जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक सिंधु घाटी सभ्यता के महत्वपूर्ण Top 50 प्लस क्वेश्चनों को कवर करेंगे, जो आपके आगामी दृष्टि के पर्पज़ से बनाया गया है। अगर आप किसी भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो साथियों, जैसे ssc GD, UP police, Delhi police, ssc MTS, UP triple S C, PET और भी कई अदर एग्जाम, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा देखकर जरूर जाइएगा। आपके आने वाले एग्जाम के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे और आप प्रश्नों को नोट डाउन करते चलना साथियों, और साथ में ही अपनी तैयारी को भी जांचते चलना कि आपने कितना पढ़ा और कितना आपको आता है। ध्यान से पढ़िए, टॉपिक इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। आपका पहला क्वेश्चन है, hadppa sabhyata के निवासी थे। साथियों, hadppa sabhyata के निवासी कैसे थे? तो इसका राइट आंसर शहरी, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता में घोड़ों के अवशेष कहाँ मिले थे? साथियों, सिंधु घाटी सभ्यता में घोड़ों के अवशेष सुरकोटदा में मिले थे। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी स्थल kalibanga किस प्रदेश में है? दोस्तों, kalibanga प्रदेश, सिंधु घाटी सभ्यता का kalibanga प्रदेश राजस्थान में है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? तो मुख्य रूप से किया गया उपयोग था सेलखड़ी। इसका सही उत्तर option number A. Next question, Harappa sabhyata किस युग की थी? तो hadppa sabhyata कांस्य युग की hadppa sabhyata थी। अगला सवाल है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय व्यापार था। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? तो घर बनाए जाते थे साथियों ईंटों से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हड़प्पावासी किस उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो हड़प्पावासी सर्वप्रथम थे कपास के उत्पादन में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विद्वानों में से hadppa sabhyata का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? तो hadppa sabhyata के खोजकर्ता दयाराम साहनी थे। सिंधु सभ्यता का बंदरगाह कौन सा था? क्वेश्चन नंबर टेन का उत्तर है सिंधु सभ्यता का बंदरगाह लोथल था। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है?
तो सिंधु घाटी सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम हड़प्पा सभ्यता है। इसका right answer option number A सही हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? तो हड़प्पा सभ्यता की खोज सन 1921 ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा के लोग किस सामाजिक पद्धति के थे? हड़प्पा के लोग उचित समतावादी समाजवादी से थे। नेक्स्ट है, सिंध का बांध हड़प्पा सभ्यता के किस पुरस्थल को कहा गया? तो सिंध का बांध mohanjodro को कहा गया। क्वेश्चन नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार था? तो हड़प्पा के संपूर्ण क्षेत्र का आकार त्रिभुजाकार था। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिला? यानी कि खेतों का साक्ष्य कहाँ से मिला? तो ये मिला था kalibanga से। नेक्स्ट है, mohanjodro कहाँ स्थित है? दोस्तों mohanjodro पंजाब में स्थित है। सिंधु सभ्यता में बृहद स्नानागार पाया गया, इंपॉर्टेंट सवाल है। तो बृहद स्नानागार पाया गया mohanjodro में। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता की मुद्रा किस देवता के समतुल्य चित्रांकन मिलता है? तो हड़प्पा सभ्यता की मुद्रा किस देवता के समतुल्य चित्रांकन मिलता है? आत शिव। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल हड़प्पा कालीन गुजरात में? तो साथियों हड़प्पा कालीन जो गुजरात में स्थित है लोथल, इंपॉर्टेंट सवाल था। mohanjodro को किस नाम से जाना जाता है? तो mohanjodro को नाम से जाना जाता है मृतकों का टीला। अगला सवाल है, हड़प्पा सभ्यता का प्राचीन नाम क्या था? तो हड़प्पा सभ्यता का प्राचीन नाम सिंधु घाटी की सभ्यता था। इसका right answer option number C सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है। जी हाँ, सिंधु घाटी सभ्यता किस नाम से जानी जाती है? तो सिंधु घाटी सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए जानी जाती है। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता का कौन सा भाग भारत में स्थित है? तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता का भाग भारत में स्थित है mohanjodro। नेक्स्ट, भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा था? तो भारत में सबसे पुराना शहर था hadppa sabhyata. क्वेश्चन नंबर 26, मांडा किस नदी के किनारे स्थित है? साथियों मैंने क्वेश्चन की ट्रिक भी दे रखी है, सो शॉर्ट वीडियो में आपको मिल जाएगी। नदियों के किनारे स्थित पुराने शहर, ठीक है साथियों, जाके देख लीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 28, हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है। तो उन्नत जल प्रणाली का पता चलता है धोलावीरा में। नेक्स्ट है, हड़प्पा की मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? तो ये उपयोग हुआ था साथियों मिट्टी का रंग लाल, लाल रंग का उपयोग किया गया था। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल के घरों में कुओं के अवशेष मिले? जो कुआं के अवशेष मिले साथियों वो मिले हमारे mohanjodro में। नेक्स्ट है, rangpur जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी है, rangpur कहाँ स्थित है? तो rangpur Saurashtra में स्थित है। नेक्स्ट है, हड़प्पा एवं mohanjodro की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे। तो पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे, इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सर जॉन मार्शल mohanjodro एवं hadppa sabhyata की खुदाई के प्रभारी थे। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किस पर विश्वास करते थे? तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग विश्वास करते थे मातृशक्ति में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु स्थल समुद्र तट पर स्थित नहीं है? तो समुद्र तट पर स्थित नहीं था, वो था कोटजीजी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन mohanjodro की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है? तो mohanjodro की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती थी विशाल स्नानागार। नेक्स्ट है, हड़प्पावासी किस धातु से परिचित नहीं थे? इसका राइट आंसर है हड़प्पावासी लोहा से परिचित नहीं थे। नेक्स्ट सवाल है, कपास का उत्पादन सर्वप्रथम सिंधु क्षेत्र में हुआ था, जिसे ग्रीक या यूनान के लोग किस नाम से पुकारा करते थे? तो इसे पुकारा करते थे सिंडन नाम से। नेक्स्ट, हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ? हड़प्पा काल के तांबे का रथ दैमाबाद से प्राप्त हुआ था। इसका right answer option number C सही हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अफगानिस्तान स्थित सिंधु सभ्यता के स्थल हैं। तो जो स्थल हैं सिंधु घाटी सभ्यता के, उन्हें कहा जाता है देह मोरा सिंगुंडई। ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन कौन से नगर सिंधु सभ्यता के बंदरगाह नगर थे? तो सिंधु सभ्यता के बंदरगाह नगर थे लोथल एवं सुंडगटेर, अलाउद्दीनो एवं बालाकोट और कुंतासी, ये तीनों थे। चलिए नेक्स्ट, mohanjodro से प्राप्त पशुपति शिव आदि शिव मोहर में निम्नलिखित में से जानवरों का अंकन हुआ था। तो किस जानवरों का अंकन हुआ था? इनमें से सभी जानवरों का अंकन हुआ था। चलिए क्वेश्चन नंबर 43 देखते हैं। किस हड़प्पा कालीन स्थल से नृत्य मुद्रा वाली स्त्री की कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई थी? तो कांस्य वाली मूर्ति प्राप्त हुई थी साथियों, ये हुई थी mohanjodro से। इसका right answer option number A. Question number 44, किस हड़प्पा कालीन स्थल से पुजारी की प्रशस्त मूर्ति प्राप्त हुई थी? तो पुजारी की मूर्ति प्राप्त हुई थी, ये हुई थी साथियों हड़प्पा सभ्यता से। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल हड़प्पा कालीन लोगों द्वारा उत्पादित नहीं की गई थी?
तो हड़प्पा कालीन द्वारा उत्पादित दालें नहीं की गई थी। अगला सवाल है, हड़प्पा कालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई? तो हड़प्पा कालीन में अभी तक धातु की प्राप्ति नहीं हुई, लोहा की। नेक्स्ट है, किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए थे? तो सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त पशुओं के अवशेष नहीं प्राप्त हुए थे, ये हुए थे हमारे शेर के। अगला सवाल है, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? स्टार मार्क कर लीजिए, इंपॉर्टेंट सवाल है। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है श्रेष्ठ या कुलीन। क्वेश्चन नंबर 49, इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल लोगों को नहीं था? तंबाकू की फसल का ज्ञान वैदिक काल लोगों को नहीं था। तो चलिए साथियों, अगला और लास्ट क्वेश्चन, mohanjodro किस एक अन्य नाम से भी जाना जाता है? इसका जवाब आप मुझे कमेंट में दीजिए। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।